ओम सहनाववतो सहनावभुनक्तो सहवीर्यम करवाव है तेजस्विनावधीतमस्तुमाविद्विश्वाव है ओम शान्ते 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 योग वः स्वास्थय के इस प्रत्те एक दिन के लाइव कारेक्रम जोकी स्वामी नीउस के फेस्बुक पेज पर लाइव रुप प्रसालित होता है इन सब आसनों और प्राणयाम प्राक्रतिक चिकित्सा के अलगлять अलग्व को हम इस कारेक्रम में बताते हैं इस क्रिया में इस कारेक्रम के इस पूरे थीम का अमारा नाम ही योग वा प्राकृतिक चिक्सा योग वा यज्य चिक्सा ऐसे अलग-अलग नामों के द्वारा इस पूरे योगिक थेरेपी को हम बताते हैं जिस रोग में जो आसन जो प्रणयाम करना चाहिए और किस रोग में कौनसा आसन कौनसा प्रणयाम नहीं करना चाहिए ये हम कौन से कौन से पदार्तों द्रव्यों के द्वारा करके अपने अपने रोगों को ठीक करना चाहिए वह भी हम जानते हैं करेक्रम को पूरे इस सत्र को रखने का प्रयास करते हैं जिससे की आप सभी लोग गर में बैठ करके योग से आयर्वेज से प्राकृतिक चीज़ों से ठीक होने का प्रयास करें और घरेलू चिकित्सा भी करके ठीक हो जाएं आज हम सर्दियों के विशेश यूग अभ्यास हम देख रहें बहुत सारे लोग सर्दियों में जाते हैं जिसको हम जॉगिंग कहते हैं वो करने के लिए लेकिन बहुत सारे लोग घर में सोय पड़े रहते हैं गर्मियों में तो बहुत सारे लोग दिखते हैं आपको जॉगिंग करने के लिए लेकिन सर्दियों में बहुत सारे लोग नहीं दिखते हैं क्योंकि सर्दियों में लोगों का यही रहता है कि ठंड लगती है और जिसक स्वेटरपै आपको ठंड भी लगते कोई समस्या नहीं आप घर में बैठ करके अपने शरीर में गर्मी पैदा करें और गर्में बैठ करके आप गर में ही रह करके आप योगिक जोगिंग का भ्यास जब करते हैं तो आपका तो सर्दियों का जो समय है दोनों हातों के मुठ्टियों में अंदर अंगूठों को बंद कर लेंगे और श्वास भरते और छोड़ते वे पहला अभ्यास योगिक जोगिंग का ये बारह अभ्यास हैं आज हम इन बारह अभ्यासों को देखेंगे पहला अभ्यास योगिक जोगिंग का श्वास भरते छोड़ते वे च जितना जितना जिसका सामर्ते हैं भी महाथ भुजूर लोग दीरे दीरे कर लाएं जास भरते शास चुटे एसे उपर और उपर और उपर इस तरह से चले जो लोग जवान हैं वे लोग बहुत तेज करना दूसरा अभ्यास चल रहे हैं एक हाथ उपर दूसरा पैर पीछे मुठ्या को ले शास पूरा भर के एक हाथ उपर दूसरा पैर पीछे ऐसे धीरे धीरे से करना जो लोग बिगनर हैं जो लोग नए नए अभी योग करने के लिए आए हैं वे लोग प्रतिय अभ्यास को ऐसे धीरे धीरे करें इक एक प्रेक्टिस को धीरे धीरे करें श्वांस भरतेवे हाथ उपर श्वांस छोड़तेवे आथ नीचे ऐसे वे प्रीद दिशा से एक दो तीसरा अभ्यास श्वांस बाहर कमर पर हाथ एक गुटना उपर वापस नीचे फिर श्वांस बाहर गुटना दूसरा वाला उपर वापस नीचे लगातार एक एक अभ्यास को दीरे दीरे समझते जाएं सीखते जाएं प्रणयाम पूर्वक करते जाएं श्वांस बाहर गुटना उपर श्वांस बाहर गुटना उपर श्वांस भरते वे नीचे ऐसे करें लगाता है बिना रुके प्रभु आशीश दो हमको तुम्हारे अन्ष बन जाए बने राही परमपत के रिशी के वन्ष बन जाए चार नंबर दोनों पैरों में थोड़ा फासला उत्कटासन श्वास पूरा भरे ऐसे रुके रुके थोड़ा गुटनों पर खिंचाओ तनाओ कानुभव करें कमर पर हाथ रख सकते हैं सामने हाथ रख सकते हैं गुटनों पर हाथ रख सकते हैं बस एक ही बात के ध्यान रखना हम कमर को नहीं जुका जाए यह ध्यान रखना एक तरीका दूसरा तरीका तीसरा तरीका कमर सीधी रहेगी श्वास बाहर वापस आज़ें फिर से करें एक दो तीन श्वास बाहर वापस आज़ें पांच्वा ब्यास योगिक जोगिंग श्वास पूरा भरके एक श्वास छोड़कर वापस फिर श्वास भरके दो श्वास चोड़कर वापस कोशिश करें बैठने की दीरे दीरे पहले दिन नहीं बैठा जाएगा प्रियास करेंगे कुछ दिनों के बाद बैठने में अपर ऐसे रख सकते हैं अंगूठा बाहर मुठियां बन च्छटा अब्यास कमर पर हाथ एक तरफ घुमें दुनों पैर एक तरफ श्वास पूरा भरके ऐसे लगाएं आगे वाले पर जो हैं कमर पर हाथ रहेंगे और पीछे वाला फैर बिल्कुल खिंचाव गुटने से मोड़ ना नहीं श्वास छोड़ते वापस आजाओ फिर श्वास भरें दूसरी ओर से रिलेक्स ये एक ही बार करना है सात्वा अभ्यास साथ बार करना है सेवन्थ प्रैक्टिस सेवन टाइम्स श्वास पूरा भरके पीछे जाएं श्वास पूरा बाहर वापस दू तीन चार पांच शेख साथ ऐसे साथ अभ्यास करते हैं आठवा अभ्यास में चलते हैं तोनों पैरों को ऐसे ही खोल कर जब पांच नंबर में हमने पैरों को खोल लिया था तो पांच नंबर के बाद ये पैर खुले ही रहेंगे अब ये बंद नहीं करना बंद कब होंगे दस्वे में अभी हम आठवा नौवा और कर रहे हैं आठवे में दोनों हातों को ऐसे साइड से चिपका दें श्वास भरते वे राइट हैंड ऊपर करें श्वास बाहर दीर तरफ जुका देंगे और केवल साइड में लेटरल बैंडिंग थोड़ा सा भी आगे नहीं आना ऐसे जुकना और थोड़ी देर रुकना ये कान से सटावं ये टकने से सटावं कमर साइड में मुडी वी गुटने सीधे श्वास बाहर थोड़ी देर रोकें द्रिश्टी सा आयग में यह आठ्वा अभ्यास है इसको कोण आशन कहते है श्वास भरती वे वापस आ जाना प्रिश्वास भरें श्वास बाहर लिए अधस्य पूरा श्वास बाहर कि दूसरी कि तरफ से कर रहे हैं आठवाभ्यास एड़्ट प्रैक्टिस औफ योगिक जोगिंग यह आसन भी है लेटरल वेंडिंग के कुछ आसन ट्विस्टिंग बेंडिंग फॉरवर्ड बेंडिंग बैक बेंडिंग दूनों तरफ के यह आठवाभ्यास तो इसको एक बार और करते ह हैं जब यह इतना अच्छा होने लगे तो प्रयास करना यह और अंदर तक चला जाए और नीचे और इसको भी पूरा जमीन तक लगाने का प्रयास है वापस आज़ा है फिर दूसरा भी चले हैं तूसरी तरफ से यह हमारा अभ्यास वा आठवा नववा अभ्यास त्रिकोणासन त्रिकोणासन तीन प्रकार से होता है कैसे कैसे एक पार्ष कोणासन की तरह से एक पैर ऐसे मोड़ देंगे इसको जुका देंगे दोनों हाथों को ऐसे कर लेंगे धीरे धीरे श्वास पूरा बाहर और इसक आट को देखेंगे वापस आदें रिलाक्स श्वास भटड़ें पैर फिर शिदा अब दूसरा पैर उधर दूसरी तरह मोड देंगे इसको जुका देंगे हाथों को सामने साइड में कर लेंगे श्वास बाहर होगा और इस हाथ को इस पैर के पास में और इस हाथ को देखें उपर खींच कर रखें कमर पर मन को टिकाए द्रिष्टी उपर रहेगी यह पाश कोनासन वापस आजाएं रिलेक्स पैर सीधे कर लेंगे अगला अभ्यास कोनासन के तीन अभ्यास बता लें श्वास पूरा बाहर होगा एक हाथ दूसरे पैर को लगे ठोड़ी लगेगी इस गुटने को और दूसरा हाथ उपर खींचावा गुटने बिल्कुल सीधे श्वास बाहर श्वास भड़ते वे वापस आजाएंगे फिर श्वास बाहर दूसरी ओर से इसी अभ्यास को दोहराएंगे कमर दर्दवाले इसको अभ्यास नहीं करना वापस आजाएं श्वास भड़ते हैं यह हमारा त्रिकोनासन का दूसरा अभ्यासता है कि इसको आप शीगृता से व्यायाम की तरह से करेंगे सर्दियों में श्रीर में गर्मीा जाएगी फिर्दियों कम लगने लगेंगे यह आपका दूसरा आबॐधा सी के तीसरे करते था लो यू करते थे और अब त्रिको लासन कर रहें कर रहे हैं इसमें श्वासपूरा बाहर होगा और राया दाईं और उसको थोड़ा साथ में कि अजआट सा अगे जूँकते स्वूसे समय नंबर में क्या होता था केवल साइड में जब्ते थे gekommen साइड में मुडते नुश्यू में एक नमबर ये थे था दूसरा नमबर पार्शु कोनासन था तीसरे नंबर में दूनों हाथों को ऐसे करके धीरे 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 श्वास बाहर और थोड़ा आगे जुकेंगे थोड़ा साइड और इसको लगा देंगे पैर के ठीक पास में जमीन पर दूसरे हाथ को देखें यह त्रेकोंड आशन का अभ्यास श्वास भरते वे वापस पिर दूसरी तरफ चलेंगे जिए धीरे-धीरे आसन किये जाने वाले आसने यह वाला जो अभी बता रहे हैं इसको दीरे-धीरे करना चाहिए इसको तेज नहीं करना व्यायाम की तरह तो कि इससे कमर की कोई नस्केंची कि फिचने की संभाव न रहती है इसलिए यह त्रीको आसन और दूसरा आसन है इसमें पाद हस्तासा श्वांस भरते हुए उपर जाएं ऐसे भरें फिर उपर पिर श्वांस बाहर ऐसे नीचे आजाएं आए चलते रहे है अगर आप पैर पास में करके कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं करके कर सकते हैं तो एक पैर का गैप बीच में रहे इतने गैप से आप कर सकते हैं ऐसा लगा देवें लगा था ये तीन तिन पास पास बार 11 अभ्यास चलते हैं इस साब उन लोगों के लिए बता रहे हैं जो लोग योग शुरू करना चाहते हैं बिगनर हैं या फिर जो अभी नए नए सादक अमारे स्वामी न्यूस के इस चैनल से जुड़े हैं उन सब के लिए सर्दियों में विशेश योगा ब्यास कहां से शुरू करें वह बता रहें ग्यारवा अभ्यास हम देख रहें पीटी का अभ्यास बच्पन में खूब पीची स्कूलों में की होगी आपने सबी ने दोनों हातों को अतेलिया आकास की ओर दिखाते हुए एक श्वास बाहर दो फिर श्वास भरें तीन हतेलिया जमीन की दिशा में और चार में श्वास बाहर चार एक दो तीन चार एक में श्वास भरेंगे दो में श्वास बाहर तीन में श्वास भरेंगे चार में श्वास बाहर यह अभ्यास लगाताः गिंति के साथ के साथ चलता रहएगा 2 में अठलिया आकास कियोट और 4 में जो है तीन में जो है अठलिया वापक के जमीन की ऊझाएगे ब Moltis पहली बार जब अठलिया निकलेंगी तो आकास कियोट और तीसरे अभ्यास में यह वहतेलिया नीची आएंगी तो जमीन कियो यह लेंगे, एक श्वांस भरें, श्वांस बाहर दो, ताल बजेगी और श्वांस फिर से भरें, तीज़, फिर श्वांस बाहर, शाह यह कुर्दन ताल यानि 11 अभ्यास का नाम है कुर्दन ताल एक, दो, तीन, चार लंबे श्वास के साथ अब एक की गिंती में continue चल रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आथ, ऐसे और यदि आप चाहें तो step by step कर सकते हैं यह चार, दो, और एक, वो कैसे होगा यह एक, दो, तीन, चार यह चार का अभ्यास का अब इसी को दो के step में करता है एक, दो, एक, दो और जब इसको यह समझ में आ जाए सभी के practice में आ जाए तो फिर उसको क्या करना चाहिए एक की गिंती में करना कैसे हैं जो, तीन, चार, पांच, लंबे शास के साथ चलते रहें क्यार, बार, तेरह, जोदा, पंदरह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्ने, वीज, अब नए लोग 20 तो maximum है उनके लिए पुराने लोग 50 तक करते हैं, जो लोग पहले से कर रहे हैं अब बारवा अभ्यासे योगिक डान, दुनों हाथों को एक तरफ और पैरों को दूसरी तरफ एक, दू, एक, दू, एक, दू, एक, दू, श्वास भरते चोड़ते करना पैरों में खोड़ा फास्मा करके चरी को ढटीला छोड़ देना लंबे-लंबे श्वास भरते और शोड़ते वह चुआ कुद्स अब खुर ने के बाद रिलाक्स होने के बाद बैट जाएं पैरों को सामने खोल कर पैर बिल्कुल सामने कियो आज कुछ ऐसे आसनों को बता रहे हैं जो सर्दियों में आवश्यक रूप से हमें सब को ही करने चाहिए नए योगसादक हैं वे भी और जो पुराने योगसादक जो काफी समय से प्रण लंबे श्वास कमर पर मन को टिकाएं आखें मंद रखें शरीर में थोड़ी स्थिर्ता के साथ में तेक आसन योगासन प्रणायाम को करना चाहिए कि क्योंकि जब जल्दबाजी में करते हैं तो हमारे शरीर में तनाव के अलावा कुछ नहीं होगा हमें बीच बीच में रि रिलैक सेशन किया बैठे बेठे फिर पेट के बल फिर पीठ के बल फिर कर्वत में शवासन जोगर निद्रा ऐसी अलग लग रिष्ट में सार्डियोटर नहीं जिसको अपन relaxation या फिर शितिली करण या फिर थोड़ा आराम कहते है ऐसे धीला छोड़ते जाए और गर्दन को भी रिलाक्स कर दें पीछे धीला छोड़ दें आखें बंध होंगी कोमलता से आखें बंध ही रखें सर्दियों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो आसन है वे आसन आजम बता रहे हैं पुरुष्यों को कौनसा विशेश आसन सर्दियों में करना ही चाहिए स्त्रियों को कौनसा विशेश आसन सर्दियों में करना ही चाहिए और दोनों को और बच्चों को कौनसे आसन विशेश रूप से करने ही चाहिए कई बार पहले भी बताए हैं, आज फिर बताएंगे हमें सब को, सब जो स्वस्थ वेकती हैं, वे भी वे बिमार वेकती हैं, जो वे भी पहला पहला अभ्यास अगर बैठ करके करें, तो सबसे पहला वक्रासन का अभ्यास करें तो वक्रासन के अभ्यास के लिए दंडासन दंडासन का मतलब दोनों पैरों को जब हम सामने खोल के रखते हैं इसको कहते हैं दंडासन आसन होते हैं चार प्रकार के पहले होते हैं खींचने वाले तानने वाले आसन दूसरे होते हैं प्राणायाम वाले आसन तीसरे होते हैं बल वर्धक आसन, चौते होते हैं सनायों के संचालन वाले आसन, इसी प्रकार से चार अवस्थाओं में भी होते हैं, पहले खड़े-खड़े होते हैं, दूसरे बैठे भी होते हैं, बैठे भी में भी एक दंडासन में, एक पदमासन में, एक वज्जरासन में और तीसरे होते हैं लेटे लेटे जिसमें पेट के बल पीट के बल लेटे और चौते होते हैं उलट पलट वाले आसन यानि कि उलटने वाले जैसे सिर नीचे और पैर उपर शीर शासन सरवांग आसन इन आसनों को उल्टे आसन के तो अभी हम पहला पहला जो अभ्यास कर रहे आराम हो गया अब हम आसन की तयारी में चलते हैं वापस आसन करने के लिए लेफ्ट वाले पैर को ऐसे गुटने से मोड लेते हैं लेफ्ट वाला पैर ऐसे मुड़ जाए और राइट हैंड ऐसे ऊपर उठ जाए श्वांस पूरा बाहर शूट जाए और धीरे-धीरे ऐसे अंदर की तरफ लग जाए अगर इस पैर को पकड़ पारे हैं तो अच्छी बात है नहीं पकड़ पारे हैं तो थोड़ी देर प्रयास करते रहें और पीछे गूम जाएं अधिकतम समय तक पीछे गूम करें लगातार इस कारेक्ट्रम को देखने वाले सभी हमारे दर्शकों का हारदिक स्वागत अभिनंदन या दिकिनी का कोई प्रश्ण भी हो तो आप लाइव इस कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं देख पा रहा हूं दर्शक हमारे लाइव बने हुए यह अभ्यास वक्रासन का कहलाता है इस वक्रासन की अभ्यास को हम कर रहे हैं फिर से एक बार लेफ्ट वाले को हमने ऐसे मोड लिया राइट वाले को ऐसे उपर उठाया हैंड को राइट हैंड को इसमें कोई गैप नहीं होना चाहिए पैर में यह ध्यान रखना चाहिए नही आप नीट से लगी वी प्रशों आपको डायाबिटीज से संबंद दस आसन बताया थे प्रणायाम सहीद और कि कल आपको बच्चों की हाइट बढ़ाने से संबंद चार योगासन और एक प्रणायाम बताया क्या खाना और क्या पीना चाहिए वह भी बताया तो हमारे प्रत्येक सत्र जो है बड़े मैत्वपूर्ण और विशेश रहते हैं आप सभी सब परिवार स्वस्त आनंदित तुखी रह सकें इसके लिए हमारा कारेक्रम स्वामी न्यूस की योग वा स्वास्थे की पहल का रहत उन्दे ले सकते हैं निजी कख्षाओं के माध्यम से ओनलाइन ऑफलाइन अमारी कख्षाओं भी और और भी चलती है यदि आप उनको भी अटेंड कोई करना चाहें तो वे स्वामी न्यूस से संपर्ख कर सकते हैं श्वास पाहर और श्वास भढ़ते वे वापस आते हैं अर्ध मचें रासनhhज। इसी को दूसरे प्रकार से करते हैं वक्रासन और दूसरा अर्ध मचें रासन। यह सबके लिए आवश्यके हैं केवल डाइबिटीस वालों के लिए नहीं सभी को करना चाहिए बोड़ी का इस्ट्रक्च्रल बैलेंस हमारा अच्छा होना चाहिए एक पैर को ऐसे क्रॉस लगा दिया दूसरे को अंदर ऐसे समेट और विपरीत वाले हाथ को ला करके ऐसे लगाया श्वास बाहर और दीरे दीरे पिछे गूम गए अधिक्तम रोकने का प्रयास पेट पर मन को टिका के रखे श्वास भरते वे वापस आ जाए अर्द मत्सेंद रासन हमने अभी किया दूसरी ओर से कर रहे हैं इसको क्रॉस लगाएं इसको दूसरी तरफ से और थोड़ा पास में लगाने का प्रयास बहुत दूर नहीं लगाने पास में और दूसरे को समेट देवें अंदर और पहातों को थोड़ा पास में लिए हैं तो यानि कि दाया उपर है तो लेफ्ट गुण जाएं जाएं कि श्वास भरते वे वापस आजाएं रिलैक्स विश्वराम हो जाएं यह अभ्यास प्रती दिन सब को करना चाहिए अगला अभ्यास चलेंगे दीरे दीरे वज्जरासन में जिन लोगों के साइटी का पेन है वे लोग वज्जरासन को जरूर करें जिन लोगों के गुटनों का दर्द है वे लोग वज्जरासन को ना करें जिन लोगों को थाइरेड है जिन लोगों को फेफडों की कमजोरी है जिन लोगों को अस्थमा है उन सब को जो आसन करने चाहिए उन लोगों के लिए आसन बता ले और बाकी स्वस्त व्यक्ति भी अपनी स्पाइन को अपने लंग्स को अच्छा मजबूत बना के रखने के ल पैरों में थोड़ा फांसलह रखे और इन पैरों को ऐसे लोक करदेंगे दोनों हाथों को इस प्रकार से नियुकह और जब ऐसे पकड़ में अजाएगी तो श्वास भरेंगे अंदर और इन हतेलियों से इन हाथों से ही कमर को आगे धक्का लगा दीरे दीरे लगा है आखें खोल कर रखें यदि आपको चक्कर आने की असिर गूमने की समस्या है तो दीरे दीरे करें और फिर दीरे दीरे से वापस श्वास बाहर शोड़ करके आ जाएं और अपने वज्जरासम में आकर बैठ जाएं जो बिगनर है जो प्रारंबिक लोग हैं वे लोग ऐसे दीरे दीरे और थोड़ा थोड़ा किया करें जिससे कि आप दूसरे दिन भी कर सकें और शरीर की स्थिति हमारी संभली भी रहें कहीं के ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता तो बीपी बढ़ जाएगा नहीं तो समस्य आजाएगी इस आसन के बाद एक आसन और होता है ऊसन को हम उस्ट्रासन जाएगे करेंगे फूर पेरों को कर देंगे टूड़ा ए दोनों पेरों में बिल्कुल जुलेवे नहीं धुल्य टाएग स्लम गोल गुमाना और इसके गुटनों के नीचे लगते हैं ऐसे करके भी आप कर सकते हैं जिससे की गुटनों को नीचे जमीन नहीं लगेगी उटने खिचेंगे नहीं फिर श्वास पूरा अंदर भरें और अंदर ही रोकें दीरे दीरे एक एड़ी पर अपने हाथ को लगाएं दूसरी एड़ी पर अपने हाथ को लगाएं फ्रोजन शोल्डर वाले इस अब्यास को नहीं करना गर्दन दीरे दीरे धीली छोड़ देंगे सिर को धीला छोड़ इसमें थोड़ा सा पीछे जाकर के अपने आपको लोकेट कर दो अच्छी जगे पर हमारा शरीर सीधासा हो जाए चक्कर आने वाले लोग कोई भी इसका अभ्यास बिलकुल मत करना जिनको चक्कर वर्टिकों की प्रब्लम है वह लोग इस आसन को बिलकुल नहीं करना पापस आ जाएंगे फिर से रिलाक्स हो जाएंगे अब इस आसन को श्वास बाहर छोड़ने के बाद करेंगे अभी हमने भरने के बाद किया था अब इसी आसन को श्वास चोड़ने के बाद करेंगे चलेंगे श्वास बाहर चोड़ देंगे पूरा श्वास बाहर अब यह उट्र पांच से दस सकेंड प्रारंबिक लोग लगजा सकते हैं जिनको इस आसन में समस्य आती है वह बिल्ली चीते अत्वा शेर के कुछ अभ्यास को करने के लिए कुछ ऐसे आसनों को लगाए जिसको cat पोस्ति या टाइगर पोस्त कहते हैं वह अभ्यास जब करेंगे तो उनसे उनकी कमर बिल के जादा एघी जादा तनावनी आएगा आसानी से करना कैसे कर नाया हिसे दोनों पैरों को सीधा ऑज दोनों गुटों में फासला इस्टों क्वमिस तो को यह पास में लगाना दूर अ कि गुटों के बंध अपने शरीर को ऐसे अध्यों के बन भी इस चरिल को ऐसे स्थिर कर लें कि कमर का निचला वाला भाग जो हमारा यह वाला होता है इस भाग को अब नीचे की तरफ दबाएंगे और श्वास अंदर भरते बढ़ते दबाएंगे गर्दन उपर कमर वापस अब इसकी विपरीद दिशा में आएगी ऐसे फुल्टी चलेंगे अब इस कमर को ऊपर की तरफ हींचे और गर्दन नीचे की तरफ बिल्कुल विपरीद दिशा में पर श्वास भरें फिर से कमर नीचे की ओर यह लूवर पार्ट जो हमारा कमर का इसी कोई हम खींच रहें इसी कोई चला रहें फिर से उपर श्वास भर की फिर से उल्टा चला रिवार्ट फिर से एक बार और कमर को पूरा नीचे से ऐसे गुमा करके उपर की तरफ हम देखें फिर विपरी दिशा से इसकी बैंडिंग करें विश्राम धीरे धीरे पेट के बल लेट जाएं मकर आसन दोनों पैरों में फासला और दोनों पैर ऐसे हों कि हमारी एडियां अंदर और पंजे बाहर की आराम दायक स्थिती पैरों में थोड़ा पासला रखें एक हतेली के उपर दूसरी हतेली थोड़ी इनके उपर रखें वक्षेस्थल जमीन से लगाएं और चाहें तो एक करवट लेकर ऐसे आंके बंद शरीर धीला छोड़ कर रिलैक्स हो जाएं लंबी लंबी श्वास भरते छोड़ते वे शरीर धीला छोड़ें शरीर में कोई किंचाव तनाव नहीं ऐसे ही दूसरी ओर से भी चलें दूसरी ओर से भी करें सर्दियों में महीलाओं को विशेश रूप से जो आसन हमें करना चाहिए वह अभ्यास एक सिखा रहें फिर पुरिशों को जो विशेश रूप से अभ्यास करना चाहिए वह भी सिखा रहें बाकी सारे कौमन हैं जो महीला पुरिश बच्चे वृद्ध सभी अपने अपने शरीर की शक्ति सामर्थे के इसाब से कर सकते हैं तो इस त्रियों के लिए जो ज्यादातर किया जाने वाला अभ्यास सबसे ज्यादा उनको लाब करेगा वे उन आसनों में पहला-पहला अभ्यास जो है हमारा धनुर आसन अज के लिए एक ही बताएंगे श्वास पूरा सामान्य रखें दोनों पैरों के टकनों को हम ऐसे अच्छी मजबूती से पकड़ लें अब हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम पेट के बल अपने शरीर को धीरे-धीरे यथा सामरते उठा रहें श्वांस पहले पूरा भड़े और दीरे-दीरे ऐसे उठाते चले जाएं यह पुरिश भी कर सकते हैं लेकिन पुरिश्यों को इसका अभ्यास कम करना चाहिए मैलाओं को इसका अधिक करना चाहिए हरनिया जिनको है वे लोग इसका अभ्यास बिल्कुल ना करें अत्वा पेट की सर्जरी कराए हुए अभी छे मैंने साल बर नहीं हुआ तो बिल्कुल ना करें इसका अभ्यास इसको बस थोड़ी देर हमने ले जा करके अभी रोका है और फिर रिलाक्स हो गया विश्टाव कि जब यह अच्छे डंग से आपका टिकने लगेगा शारीरी कि स्थी थोड़ी ठीक होने लगेगी यहां फिर आप योग करते करते 15-25 दिन आपको हो चुके होंगे तो इसको आप ज्यादा देर भी रोक सकते हैं फिर से इसका अभ्यास देखें श्वास पूरा भरके धनुष की तरह धनुरासर वो पोज कहते हैं श्वास अंधर कमार पूरी खिषती है वक्षेस्थल पूर्ण रूप से स्ट्रॉंग मजबूत हो जाते हैं फिर से आराम करें तो बालासन में करें ऐसे आराम दाय किस्थदी चाइल्ड पोस्थ ऐसे ही दूसरी और से दूसरी करवट से आराम दाय किस्थदी अगला अभ्यास जो पुरिश्यों को विशेश रूप से करना चाहिए मैलां को सिद्धासन और मयूर आसन का अभ्यास नहीं करना चाहिए ऐसा योग के सादक लोगों का वरिश्यों का अगला अभ्यास हम कर रहे हैं मयूर आसन तो बकासन को पहले देख लेते हैं और फिर राक्त पहले सरल तरीका कौन सा है दोनों पैरों में इसी प्रकार से थोड़ा सा फासला होगा, पूरे भार को अपने हतेलियों, अपने रिस्ट, अपने इन भुजाओं पर संतुलित करेंगे, ये नए लोग इसको केवल देख लेए, बाकी जो थोड़े दिनों से कर रहे हैं हमारे साथ, वे इसका प्रयास करे धीरे धीरे अपने शरीर के भार को ऐसे भुजाओं पर लाएं, गुटनों से लाएं, और फिर श्वास पूरा अंदर भर लेंगे, और बैलेंस करने का प्रयास करें धीरे धीरे करें, आपका यह आसन टिकने लगें, बक यानी बगुला, ऐसे लगने लगें, इसी का दूसरा वाला जो व्यास है, वो होता है पदमासन, तो पदमासन लगा करके, इसके दूसरे आसन कुम कर सकते, श्वास पूरा भरके, जिनको सर्वाइकल की प्राब्लम चल रही हो, सर्वाइकल स्कॉंडॉल आइटिस की, वे लोग इसका अभ्यास मत करना, गर्दन में खुब फिंचाव तनावाद हैं, अगला अभ्यास मयूर आसन, मयूरी आसन, पुरिशों को आवश्यक रूप से, विशेश रूप से, जवान लोगों को तो जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे, उनका, रिप्रोरेक्टिव सिस्टम एंड डाइजेशन सिस्टम दोनों ही अच्छे रहते हैं, और उसके अलावा, पेट के सभी अंग मजबूत बने रह होते हैं, चलिए, दीरे-दीरे इस मयूर आसन का भ्यास करें, श्वास पूरा भर के, अधिक्तम रोकने का प्रेहास करें, जब शम्ता पूरी हो जाए, दीरे-दीरे वापस आ जाए, लंबे-लंबे श्वास भर के रिलैक्टिव, पिर मयूर आसन कर लो, इसमें पदमा आसन लग जाता है, और पिर दीरे-दीरे जैसे मयूर आसन किया था, वैसे ही मयूर आसन भी है, श्वास पूरा भर के, चालीस के अंदर वाले लोग इसका प्रेहास करना, चालीस के बाद भी कोई व्यक्ति स्वस्त हो, तो ही इसका अभ्यास करना, ऐसे दीरे-दीरे इन आसनों को करके भुजाएं, वक्षयस्थल, सब कुछ हमारा मजबूत हो जाता है, ऐसे विश्वाम करें, लंबे-लंबे श्वाम, जो लोग नए हैं, वे लोग प्रॉस लगाएं अपने, श्वाम बाहर, दूसरी तरफ हाथ, एक हाथ पीछे, एक हाथ आ रहे, लगाता है, चलते रहे, बारी-बारी से, बिना गुटना मोडे, प्रयास करें, इस हाथ को इस पैर तक ले जाए, नही हर बार हमारा पेट नरम होगा, कि पेट कसाव आए, तो अपनी ऐसी पिंडली को यूं दबाएं, अच्छे डंग से दबाएं, फूप तेज दबाएं, कल प्रशन आये थे दो तो लोगों, दो तीन लोगों के प्रशन आये थे, कान में कीडा चला जाए, कान में मक्षी मच प्रशन चला जाए, तो क्या करें, तुरंत क्या करें, अरंड, एरंडी का तेल बजार में मिल जाता है, जिसको पेट साफ करने के लिए लोग लेते हैं, उस एरंडी के तेल को थोड़ा सा गरम करके कान में डालना, तुरंत ही मरा हुआ कीडा बाहर निकलाएगा, इसको भी दूसरे पिंडली को भी ऐसे ही दबाओ, पेट की बहुत समस्याएं, यह पेट ऐसे जमा हो गया, कि वापिस जाने का नाम नहीं लेता है, तो कौन से कौन से आवश्यक आसन सर्दियों में सब को करने चाहिए, वो चार-पांच अभी स्पीड से बता देते हैं, धीरे-धीर सबी करना, थोड़ा-थोड़ा बताएंगे, देखो, चक्की चालन का अभ्यास पहला-पहला, कमर यदि दर्द है कमर में, तो फिर इसको मत करना, श्वास भरते वे पीछे ले जाए, श्वास बाहर और आगे आए, इस चक्की चालन का अभ्यास, पचास-पचास बार तक कर सकतने कर लेना, यह नहीं हो, तो फिर लीट करके करने वाले कुछ अभ्यास हो, पूरा पीछे ले जाओ, इसमें दिक्कत आती है, पैरों को पास म रख लो, फिर चलाओ, ऐसे विप्रीद दिशासे में, ऐसे नौका सन ली, नौका चालन, नौका सन ली, नौका चालन, उल्टा भी चलाए, अगला भ्यास, एक श्वास पूरा बاहर, एक तरफ थोड़ी को, ऐसे लगा, फिर श्वास भरते वापस, फिर श्वास बाहर, थोड़ी को, दूसरी तरफ लगा, जलदी, जलदी करो, जलदी पेट को, अंदर करना चाहते हो, उतना जलदी करू, एक सेटंड में एक भाध एक दो एसट दो टो एस एधा बाध स्वास को बाहर छोड़ें और कुटन दोनों तरफ से भारी भारि से जाएं अभी पैरों में गैप ता पैरों में गैप भंक भंद करतेंगे कियूं जोड़ लें ऐसे चलो विश्राम विराम रिलाक्स ऐसे थोड़ा पीट के बल लेट करके कुछ आवश्यक अभ्यास को कर रहे हैं पहला नौकासन श्वास्पूरा बाहर इसको करना थोड़ी देर रोकना जल्द बादी में वापस नहीं आना पेट पर मन को टिका के रखना अब श्वास भड़ते वापस फिर श्वास बाहर है ऐसे व्यायाम करों जल्दी जल्दी एक सेगंड रोका भी वापस ऐसे कई कई बार करें अगला अभ्यास कमर दर्द वालन जितने भी हैं पहले कमर दर्द को ठीक कर लेना फिर दूसरे क्रियाओं को करना दोनों हाथ कंधों के बराबर में खोल दें दोनों पैरों को पास्ट में लियाएं एडियां को श्वास बाहर एक तरफ इनको जुकाना करदन दूसी तरफ श्वास बाहर आखे बंद कमर पर मंड को ठिका है थोड़ी देर रुकें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस सेकंड बस एक जगे रुके रहना फिर वापिस आजाना श्वास बढ़ते हैं ऐसे दूसी तरफ श्वास बाहर फिर लेफ्ट साइड में गुटने जुका है और राइट साइड में गरदन श्वास बाहर कमर पर मन को ठिका है आखे बंद एक दू तीन चार पांच छ साथ आठ नौ दस बस वापस आजाएं दस सेकंड तक एक ही जगे रोप कर रखना है हिलाना डूलाना नहीं है ऐसे दोनों पैरों में फासला ऐसे एक पैर को एक उटने को दूसरे पैर पर दूसरे गुटने को जमीन ऐसे लगाएं श्वास बाहर गरदन विपरीद दिशा म एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस वापस रिलेक्स विश्वाम शांस भर गी एक ही जगे रोखे रहना पिर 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 दिशा से दूसरी तरफ से करेंगे श्वास बाहर एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस वापस आशन में इस्थिर तावशक है इस्थिर नहीं रहेंगे तो आशन का लाब नहीं होगा कमर में दर्द वाले कुछ और अभ्यासों को कर लेना कंदर आशन को मरकट आशन तृतिय को पेट के बल भी कुछ आशन है नाभी धरन जिनका खिसक जाता है तो यह उत्तान पादासन और भुजंग आशन काम आते हैं इस तरह से थोड़ा सा योग आशनों के बारे में और डेली की पर परिशानियों को ठीक करने के बारे में आपको काफी कुछ पता होना चाहिए यदि यह सब अपना स्वास्ते आ अपने शरीर का जियान ठीक डंग से होगा ताब अपना बालन करेंगे यदि उसका तो फिर आपको कभी समस्या आएगी ही नहीं कि श्वास्त की ऑज़्ग से अथन स्वास्त भरके एसी उठाओ कंधर्य rafta य है कि कैसे तूब अन उष्ट्रासन जो कमर्डरग में काम आते जो मैंने बैट कर के वजवरासन में बताया थे ओंट की तरह जो जो कैट पोज आफर पोस बताया है वे कमरदर्द में काम आते तो उन सब को भी अपने अपनी सुवीदार नुसर जितना आपकवा समय है उतना जरूर करना अब इतने सारे आसनों को करके व्यक्ति ठक तो जाता ही है तो शवासन करके अपने आपको आराम दायक मुद्रा में रख लेना बिलकुल आराम दायक स्थित और आखें बंद लंबे लंबे श्वास भरें और छोड़ें बहुत लंबे गहरे श्वासों को धीरे धीरे भरें धीरे धीरे छोड़ें शरीर को हिलाना डुलाना नहीं बिलकुल रिलाक्स रखना बोड़ी को शरीर में जो आशन और सूक्ष में स्थूल व्यायाम के द्वारा परिवर्तन हुए उसको अनुभव करने का प्रियास करें सारे शरीर को धीला छोड़ करके पूरी तरह से रिलाक्स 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 शितिल शितिल कहीं से कसकर नहीं रखना जैसे कोई पानी का ग्लास जमीन पर फैला देता है इसी प्रकार से शरीर अमारा भूमी पर फैला हुआ है पसरा हुआ है हिलना डुलना मत मन को अपने शरीर पर केंद्रित रखना इदर उदर मत भटकाना ये आसनों का क्रम ये तो आपको बताए हैं सब अपने अपने इसाब से आप करना लेकिन 30 मिनट से ज़्यादा का आसन अपने को प्रत्य एक दिन में नहीं करना चाहिए फिर 30 मिनट का आप चाहिए तो शाम को कर सकते हैं लेकिन सुबह एक गंटा योग के लिए निकालना 30 मिनट आसन और 30 मिनट प्राणायाम एक गंटा यह हैं अमारा योग का सत्र होगा इस तरह से रोज करना शरीर पूरी तरह से जब शितिल शान्त रिलैक्स हो जाए आराम दायक स्थिति में आ जाए तो हम सब को अपने बाइं करवट आ जाना चाहिए लेफ्ट वाली करवट में ऐसे लेट जाना चाहिए तो बाइं करवट आकर लेट जाए और बाई करवट आकर लेटने के बाद दाया वाला हाथ राइट वाला हैंड ऐसे लगाएं और इस राइट हैंड को जमीन से खूब दबाएं और धीरे धीरे ऐसे उठ करके अपने आसन में बैठ जाएंगे इसके सत्र में इतना ही रखते हैं ओम आज के सत्र में हमने बहुत कुछ जाना इस बहुत कुछ जानने के साथ में इस सत्र के साथ बहुत छोटी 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 बड़ी बड़ी क्रिया जानी इस इन सभी क्रियाओं को करके अपने अनुकूल जो हमारे पढ़ती हो उन अनुकुल क्रियाओं को करके अपने शरीर को स्वस्थ बनाएं अपने मन को अच्छा बना के रखें तनाव मुक्त रहें शवासन रोज करके और कानों में समस्या के लिए should we comempfen कि को कौन को सबकakah करना है खुन को सब्सक्राइब दिन मेरे कहने से अगर कारे करेए तो आपके कानों की समस्या हमेशा के लिए समापत हो जाएगी, दर्द और आवाजें आना तमाम तरहेगी, क्या दो दिन तो आपको कुछ भी नहीं लेना, पानी में नीबू डाल करके लेना, जिनके गुटनों में दर्द हो, वे लोग इसका प्रयोग ना करें, लेकिन पानी में आपको नीबू डाल कर और दो दिन के बाद अगले दो हफते तक, यानि कि चौदह दिनों तक आपको रसाहार पर रहना है, फलों का रस लेना है, फलों को सेवन करना है, फलों का रस और फलाहार, इस पर रहना है, और ज़्यादा आपको आवशकता है तो धारोशन दुख दुले रहे, धारोशन यानि अभी अभी गाय के थन मेंसे निकला हुआ और सीधा जीप पर यहां फिर सीधा एक पात्र में और बिना गरम किये वे उसको पी जाए यह धारोश्ण जो दुग्द होता है बिना पानी मिलावा बिना गाय का उना चाहिए देशी गाय का उना इस दुग्द का सेवन कर सक धारोशन दुग्द इनी पर चले और पानी शिकंजी इस तरह की चीजें कोशिश करें इसमें शक्कर ना हो कोई सी भी अलग से शक्कर ना डालें यदि मीठा करना है तो खांड बूरे आधी का प्रयोग कर सकते हैं और दूसरा इन 14 दिनों में आपका शरीर इतना अच्छा श प्राकरतिक चिकस्ता का उपाएं बता रहा हूं क्योंकि हमारा यह सब्सक्राकरतिक चिकस्ता का से से भी संब्द्र है तो नीले रंग की ऑप अलग अलग रौशनियां अलग अलग सूरी चिकिस्टा जो रंग चिकिस्टा होती हैं वह आमारे ऊपर शरीड पर बहुत विशेश प्रभाव ढालते हैं जिसमें नीले रंग की नीले रंग की बोतल बजार से खड़ादर कर ना दूप में 5 गंटे 4 गंटे तीन दस दिन जितना कर सको कंद कम से कम इसको फ्लूब यह अपनि это वाधर करें तो यह आपका ट्यार हो जा call celebr आप पिया और प्रयोग करें E आपकी मशीन स्टीमर आता है उसके आसपास में आपको भाप देनी चाहिए जिससे की कानों की समस्या में विशेश लाब होता है चाहे वो दर्द हो चाहे बहरापन हो अत्वाज कान में साय साय की आवाज आती हो और एक चौथा प्रयोग जो प्राणयाम वाले करवाते हैं कर नाम है कर्ण कर्ण रोगान तक प्राणयाम कर्ण रोगान तक में श्वास पहले पूरी भर ली जाती है नाक से और फिर नाक को बंद कर दिया जाता है और फिर प्रेशर करते हैं कानों से श्वास बाहर निकाल लेगा है मूँ पूरा फूल जाता है हुआ ऐसे झ direction निकलती तो नहीं कानों से लेक таким बाद में जब पूरा हो जाए 5 साथ 10 15 से कंट न प्रेशर दे करके प्री पिर पाशिव conquest को नेख तो पांच से-7 बार क्रिया कान के रोगीउं को करनी चाहिए दूसरा नाक से तेज वेग पूर्वक्ष्वास को कि जैसे कोई कपाल भाती करते हैं इस प्रकार से पांच मिनट से लेकर एक घंटे तक इसका प्रयोग कर सकते हैं कान में विशेश लाब होगा विशेश चाहे वो सायं-सायं की आवाज हो चाहे दर्द हो कि यह कान के बारे में सारा आपको योगिक और प्रक्रतिक चिकिस्ता का उपाय बताया आज के करें को हम हास्यासन के साथ पूरा कर रहें तेज श्वास पूरा लंबा बढ़ें और तेज दबाएं इसको पिर से श्वास बरके ओओ फिर से श्वास बरके ओओ हाँ ओम शानते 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 सर्वी भ्यो नमः आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, आभाद, आप सब ने इस करिक्रम को ध्यान पूर्वक देखा, योगा ब्यास किया, आशा है आप सभी इस लिंक को आगे भी शेयर करके इस योग से स्वास्यलाब उठाएंगे, आज के करिक्रम में इतना ही सब का आभाद, दर्णिवार ओूम हैS